हलो दोस्तों नमस्कार स्वागे था आप सभी का आज इस वीडियो में और जैसे ही कल सुभम जैन सर ने एससे सीजर दोय तेश टीर वन के एक्सपेक्टेड कटाप को वीडियो डाली और वेट भी था उनका क्योंकि काफी जन्मेन डिर्विव करते हैं काफी अच्छा अनलसि हो गया तो सारा कुछ इसमें डाउट उनके बन में चलने लगा ठीक है उसके बाद जो है कि अब मैं इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि क्या एक्च्वल में उनकी कटाफ वही रहने वाली जो एससे के तरफ से अभी डिक्लियर होगी ठीक है और दूसा चीज यह भी कि क्या वैकेंसी इतनी रहेगी इंक्रीज होगी डिक्रीज होगी और एक्च्वल कटाफ की रियल्टी में आप सभी को बताने वाला हूँ तो वीडियो को बहुत ही ध्यान पूरुग देखेगा और आप सभी के मन में जो भी कल से डाउट चल ला होंगे वो सारा कुछ कुछ क मनलब यह जो प्रेडिक्सन था वो जादे क्यों चला गया तेकि सबसे पहली चीज आप सभी एक चीज़ ध्यान देवो कि जब भी कोई सर्वे होता है चाहे रैमो सर करा रहा हो चाहे सुभम सर करा रहा हो चाहे कोई भी करा रहा हो सर्वे में तो पार्टिसिपेट को लोग चीज अब वो इस्ट्रेंट कमी होते हैं जिनके स्कोर 110 से नीचे हो सव से नीचे हो ठीक है आपने चीज देखा होगा और आप सभी इस चीज को जानते होंगे पहली बात होए होई यानि कि उसमें अच्छे स्कोर वाले जी स्ट्रेंट थे उन्होंने पार्टिसिपेट किय दूसरा क्या होता है कि देखिए एक चीज है कि जब लिमिटेड डाटा होता है पूरा डाटा किसी पास नहीं चाहेता है बनाटा था पचीज से 19 BTS था उनका सुर्वंजे नीचे पार्याटा तो उसके बाद उनके पास जो एक्ट्वल रियल इंट्री थी वह 45 और सम्थिंग थी ठीक है और आप सभी को पता होगा कि जो आपका जो फॉर्म भरा गया था तो आप सभी इस चीज को पता हुआ कि दस से नौ आट नव से दस लाख लो स्ट्ट्विंट जो हैपर दी ऊँँगे तो एक्ट्वल डाटा थो सची के पास है कि कितने लोग पेपर धी है और ये पहश्चा है कि त्ने ऑवरेज माक्ष 살 के पास है अब सुभम जैन सर के जो थो वो 45 सर का डाटा था रेमो सर का 25 सर का और एक लगभग जो है जो अच्छा डाटा है राइंग आगईयों के पास ठीक है पहली दूसरी चीज़ हो गई अब तीसरी चीज क्या हो गई कि देखे वेकां सुभम जैन सर ने जो अभी यह जो सकता या फिर नहीं लियाज दगता है देखे सबसे पहली कि मैं आप सब को बता दो जो अब कापी सारे लोग अंत निचे कभी नहीं आई है सीजल में एक बार जो है क्यों कटाफ 147 गए थी कब गए थी 2019 में उसमें क्यों गए थी क्योंकि नॉमलाइसर में जादे मार्क्स बढ़े थे वहाँ पर आप से यह को पता हुआ और रही बात देखें पती हैँ अब कापी सब्सक्राइब कर करना अब देखें कापी सालोग इसश्कों को भी कंपेरजेन कर रहे होंगे कि 2021 से लिकार 2023 को देखें 2022 से कोई कंपरजन नहीं सकती क्योंकि अपर वैगंसी जादे थी लेकिन 21 से कंपरजन भी करना आसान चीज नहीं है और अच्छी भी चीज नहीं क्योंकि देखें एक काईस में दूसरी चीज थी कि वहाँ पर यह हो था कि मुझे अच्छे मांक्स लाने है तब जाके वहाँ पर चीज थी लेकिन वीडियो डाली है उसमें रेजिनिंग में एवरेज मांक्स 41 बनना है और वहाँ पर था कि एवरेज मांक्स 45-44 इस तरह बनना है थे 2.21 में और अगर मैद की बात करना दो यह हो गए मैद में इस पर seeking तो अगर उसकी सब्सक्राइब करना डियाते तो अब थे एकंशियम में क्या चीजे थी और त्यूसरी हो जाते है रब जैसे ही वहाँ पर था कि Tier 1, Tier 2 सारे कुछ हुए कैल्कुलेट के जाते थे लेकिन यहाँ पर क्वालिफाइंग करना Tier 1 को तो दूसरी चीजें हो जाती है और आप सभी को पता हुगा 2023 का जो कंपरजन चला है 2021 में वेकंसी ठीक है उतनी अभी रिपोर्ट की गई है लेकिन आप आप सभी को पताऊगा कि जो वेस्ट बेंगॉल रिजन था उसमें 236 वेकंसी जो है रिपोर्ट की गई थी अभी आपके तमाम रिजन है ठीक है कापी सारे रिजन है उस रिजन में अगर मालिये 223 से वेकंसी बढ़ती है तब भी आपके कुल्मा के 4000 क्यास पस वेकंसी इंक करता है लेकिन वहां पर देखेंगा दस गुना भी लिया तब भी उसके पास साड़े तीन लाख कंड़ेट्स हो गए थे अब फिर भी उसके पास उसको जो है तीन दिन में पेपर कंड़ेट कराना पड़ा सीजल में ठीक है अब देखें से की स्टेंड क्या है कि एक लाख 20 यार 25 यार इतना लोग को पेपर यू है एक दिन में करा सकता है तो इतना मान के चले जो सुभम जैंसर का डाटा था वो दस गुना पर था लेकिन अब देखेंगे जो अभी आप देखेंगे जो अभी एससी टीयर वन का जब रिजल टाइगा सीजल दो है इसका वो वेकंश से भी इनक्री होगी नहीं अगर 15,000 होगी तो 10,000 होगी होगी दूसरी चीज अगर 15 गुना कंडिट्स को नहीं ले आता है तो 13 गुना 14 गुना बच्चों को लिया जागा वो 100 पसेंट और जो आप इस चीज को कंपरेजन कर रहा हो कि 2021 में चीजे ऐसी थी तो 2023 में ऐसी है त तो मैं आप सभी को बता दूँ देखे बहुत जादे डिफरेंस नहीं होगा है अगर 2021 में कर देखा जाए तो वहाँ पे एवरेज मार्क्स 110 बनना है थे और यहाँ पे 115 बननना है अभी उनके हिसाब से चार मार्क्स का टेकरीज हो रहा है ठीक है लेकिन अभी जो है कि वहा पहले बता चुकाँ जो एकस्पेक्टेड कटाप हो सकती है से सीजर द्वर्थेज टीर बन की जन्रल की 135 से 137 रहेगी इससे ऊपर एक भी नम बन नहीं जाएगी आप चाहो तो इस इसको नोट करके रख लो 135 से 137 देखे कोई भी एक चीज़ मैं आप सभी को बता दू कोई कोई भी प्रडिक्ट करें सुवधी चाहिए रेमो सर करें कोई भी करा कटाप प्रडिक्शन कभी भी देखें सब हमेशा यूर की कटाप प्रडिक्शन कर पाते हैं सब लोग OVC, EWS, SC, ST, PH इन सबका जो कटाप प्रडिक्शन जो है सबका अगराओं होता है और सब में अच्छे अच्छे वरियेशन आते हैं तो देखें इसको लेकि बिल्कुल भी परिशाल ना है कि मेरे इतने माक्स है सुन जैंसर ने 149 बता दिया है SC कटेगरी का 170 बता दिया है इ लेकिन 100 बहुत अगर उड़के जाएक कटाप तो 135 जाएगी उससे उपर नहीं जाएगी ठीक है 135 से 37 जाएगी आपकी UR की उसके बाद EWS में भी आपका 115 से लेके 108 जा सकता है और जो OVC होती है उसमें जो है 121 से लेके 125 तक जा सकती है कटाप उसके बाद अगर देखा जा है ऐसी कटेगरी की तो बहुत जादे कटाप जाएगी तो अंठान में से 101 जा सकती है बाकी कटेगरी अपना देख सकती है जैसे इस तरह मैंने इंक्रीज किया है क्योंकि मैं काफी सारे प्रेडिक्शन करने बाद चाह रहेमों सरका देखने बाद चाह स्वम जैन सरका काल्कुलेशन उनके पास है क्योंकि एक लाग अठाई से अरग डाटा है और दूसरा सी आप सब ने देखा होगे जो रहें काफी हद तक 95 पसंट तक सही रहता है उसमें ज्यादे दिक्कत नहीं आती है तो रहेंक्शन के इसाब से भी जब कटाफ 117 है तो फिर इस इसको ल करता हूं आपके मन में यह कटाफ को लेकर जो फोविया चलना है वो खत्म हो जाना चाहिए और अगर आप उस रेंज में आएंगे तो आप अपने मेंस की त्यारी करिए अधरवाई आप अपने आगे की इसामसन के त्यारी करिए बहुत जादे दिन सीजल 2024 में नहीं है जो वीडियो बनाऊंगा उसमें एक्ट्वल में आपसे की डाउट क्लियर हो जाने चाहिए और उसके बाद उमेद करता हूं आप सभी अगर उसके रेंज में आ रहो तो अपने मेंस के त्यारी करिएगा ठीक है तो उमेद करता हूं आप चीजों को समझ गया होंगे कि स्क्राइब पर ये बेल आइकान जरू प्रस करिए और वीडियो को जादा जादा सेयर किजिएगा थैंक्यू